हलो दोस्तों कैसे हो आप लोग तो फिर सवागत है हमारे यूट्यूब चानल में अगर आप पहला वीडियो देखें होंगे तो यह आपको पता चली गया होगा यह कहां की वीडियो है और हम कहां जा रहे हैं तो गाइज अभी जो है मैग दी जिल्ला में थोड़ा फस चुके हैं यहां पर रोड किलियर हो रही है थोड़ा सा क्या बक्त लाग रहा है उसमें काम चल रहा है रोडों का तो इस वज़े से हमें अभी रुकना पड़ रहा है यहां और देख सकते हैं कितने गाड़ियां जाम लगी हुई है अब यहां पर कुछ प्रोग्राम होगा वह तो यहां पर कुछ लड़कियां डान्स कर रही है क्या है टाइम पास करना भी ज़रूरी है देख सकते हैं लड़कियां डान्स कर रही है नेपाली म्यूजिक में आप लोग देखिए जड़ा इंजोई किजिए देख सकते हैं लड़कियां फूल मस्ती में जुमते हुए देख सकते हैं विक्दम समझ रहे हैं आप वाव नाइस साथ ही साथ में अंटियों का भी डान्स आएगा अब दिखिए जड़ा देख सकते हैं अंटियों भी डान्स कर रही है कि अब आगे तो जानी सकते कि म।क्वी जाम लगा हुआ है तक रोड किलियर होगा नहीं तब तक जाने पता है कि रोड के लिए हो गया है अब हम यहां से निकल ना यह जेख सकते हैं आपको दिखाता हूं बिदा कैसा रोड है यहां पर मतलब मैं इस बहुत एक खराब रास्ता यहां पर बहुत ए बहुत है जगह तो अभी देखते हैं कैसे कैने आगे जा रहा हूं पेदल बहुत भर रास्ता ता इसलिए इसको आभी सुदार रहे हैं बट आधी निकलने बहुत थे तकलिफ वह देख सकते हैं यह यहां पर धक्का लगाएंगे पीछे से देख सकते हैं मैं आपको आगे आगे जाके दिखाता हूं देख सकते हैं गाइज यह देखिए मतलब यह थोड़ा चड़ाई है और यह जो है कच्चा मिट्टी जो डाला हुआ है अभी तो उसके वादे से के गाड़ी फस रही हो आप है अभी यहां पर पुलिस भी परिचालन करके रखा हुआ है देख सकते हैं यह देखिए बाइक तो निकलने की नामी नही है अभी भी आए तो आप अकेले ना आए पूरी टीम के साथ आए क्या है रास्ते में मुशिवत पर सकती है तो इसको मुशिवत को जहलने के लिए आप लोग को साथ रहना जारूरी है देख सकते हैं पहुति मुश्किल रास्ता हैं यहां पर मुटिनाठ जाने के टाइम पर सबसे outta यहीं पे देख सकते हैं इतना खुपलास्था पार करने के बाद आब आया एक नम्मर रास्ता देख सकते हैं रोड देख सकते हैं आप और भीउ देखिए वाव मता आ गया देख सकते हैं तुछा पहाड़ों के बीच बादल देखी और रोड़ भी काफी अच्छा मिला में आपे वाव कैसे बताओं कि मैं क्या फिल कर रहा हूं ये परकिर्टी ये नेचर देखिए नेचर इतना प्यारा दिर से है एक बार आप लोग भी जरूर आईए नेपाल में और नेपाल आने के बाद मुक्तिनाथ जरूर जाईए वाव वाव वन्डरफूल पैलेस यहां पर थोड़ा सा कच्चा रास्ता है क्योंकि बीच में कुछ काम चलता था तो अब देखते हैं आगे कैसा रास्ता है एक छोटी सी नदी है अभी तो इसमें पानी नहीं है बरसात के मौसम में उपर से पहाड़ों के विजविच से पानी आदे तब जाके उसमें दिखता है पानी देख सकते हैं रोड यह अभी बन रही है यह क्या है नया काम चालू है डबल क्लीकटिंग वी हो गई यह रोडों की तो एक साइड पेज हो गई है देख सकते हैं अच्छा है यहाँ पर क्या आभी एक ब्रीज बन रहा है तो इस वज़े से हमें अभी थोड़ा सा नेजी से जाना पड़ेगा क्या देख सकते हैं यह थोड़ा सा क्या प्रॉलम वाली र यह रोड़ तो काफी अच्छा है देखते कहां था कहीं ऐसा रास्ता मज़ा आ गया और इस एरिया में काफी ठंडी भी है देख सकते हैं बर्फ की मतलब पहाड़े देख सकते हैं आप उपर की साइड में यह काली गंड़े की नदी है अभी थोड़ा इसमें क्या पानी कम है बरसाथ की समय पर ज्यादा रहता है उसमें देख सकते हैं गाइज रोड तो वाह मतलब कुछ वह क्यते हैं कि मेनत का फ़ल मिठा होता है सब जैसे हमने इतने मुश्किले पार करा तब जाके तो यह अच सकते हैं अब कुछी समय में जॉम सम पहुंचने वाले हैं देख सकते हैं गाइज उची उची पहाड़े अब जॉम सम पहुंचने वाले हैं हम जॉम सम पहुंच चुके हैं देख सकते हैं दोस्तों देख सकते हैं यह जॉम सम अब जो है हम कुछ समय यहां रुकेंगे तो आपको आगे की यात्रा जो है दूसरी वीडियो में दिख करवाता हूं वीडियो में बने रही है हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए थैंक्यो सो मज